Cherries, blueberries, wafer, honey, choco syrup, Rooh Afza, nuts, dry fruit, cream, veggies, sweets, fresh fruit, आप क्या कुछ नहीं डाल सकते अपनी ICE CREEM में। और इन सबसे आपकी ICE CREEM का टेस्ट इतना ज़्यादा एनहांस हो जाता है कि मैं क्या बताऊँ। तो चलिए बनाना सीखते हैं। तो ये क्योंकि थोड़ा सा मेसी काम होता है, इसीलिए मैंने अपने हाथों में डाली हैं ग्लव्स। अब मैं इसको इसलिए डालूँगा क्योंकि एक हाइजीनिक फैक्टर हो ही जाता है, साथ में एक बहुत ही आराम से काम हो जाता है आपका। फिर यहाँ पर मैंने ले लिया है डिफरेंट शेप्स और साइजेस की बोल्स। अब ये मैंने क्यों लिए है? ये मैंने इसलिए लिए है कि आपके ICE CREEM की क्वांटिटी और मेहमान को कैसे आप डील करते हैं। अगर आपके पास ICE CREEM ज़्यादा है, मेहमान है कम, तो आप बड़े बोल लीजिए, वरना आप छोटे बोल लीजिए। तो अब चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने अपने बड़े वाले कांच के बोल से शुरू किया है। इसमें मैंने डाल दी है अपनी ICE CREEM. यहाँ पर मैंने वेनीला का इस्तेमाल किया है क्योंकि बहुत ही अच्छा कलर कंट्रास्ट आ जाता है। उसके ऊपर से मैंने डाल दिया है अपने आम के क्यूब और ये बहुत ही सुंदर लगता है। ऊपर से तरबूज डाल दिया है, इसके बीज मैंने थोड़े से रखे हैं, थोड़े से निकाल दिए हैं। और साइड में अब मैं डाल दूंगा इसमें अपने पीच। इसको मैंने थोड़ा सा सुंदर डिज़ाइन में रखने की कोशिश की है कि एक साइड में बड़ा अच्छा सा सुंदर सा स्लीक लुक आए। अब ये जो है आपका एकदम परफेक्ट ICE CREEM संडे तैयार हो गया है फ्रेश फ्रूट से आपके घर पे ही। और ये देखने में बहुत ही सुंदर और हेल्दी तो होता ही है। तो चलिए अपनी दूसरी ICE CREEM शुरू करते हैं। अपने बड़े वाले कांच के बोल से शुरुआत करते हैं। इसमें डालते हैं अपनी ICE CREEM, वेनीला डाली है। कलर कंट्रास्ट का बस आपको ध्यान रखना है, बाकी आपको जो ICE CREEM यूज़ करनी है आप कर सकते हैं, बस कलर कंट्रास्ट होना चाहिए। इसमें डाल देंगे अब अपने गोल गोल सफ़ेद सफ़ेद रसगुल्ले। आप छोटे वाले भी डाल सकते हैं, बड़े वाले भी डाल सकते हैं। बड़े वाले थोड़े से सॉफ्ट होते हैं और उसमें चाशनी ज़्यादा होती है, तो आप उसी हिसाब से देख लीजिएगा। फिर मैंने डाल दिया है अपना गुलाब जामुन। यहाँ पर मैंने गरम गुलाब जामुन का इस्तेमाल किया है क्योंकि ये जो है थोड़ा सा अच्छा लगता है आपकी ICE CREEM के साथ। आप एकदम चिल्ड भी इसे अपने ICE CREEM के साथ रख सकते हैं, बहुत ही सुंदर टेस्ट आता है। और फिर मैंने ऊपर से डाल दिया अपने काजू और आपकी ICE CREEM हो गई है तैयार। तो चलिए अब अपनी तीसरी ICE CREEM शुरू करते हैं। यहाँ पर अब मैंने छोटे वाला कप लिया है, इसमें डाल दूंगा मैं अपनी बटर स्कॉच ICE CREEM. अब यहाँ पर मैंने बटर स्कॉच इसलिए यूज़ किया है क्योंकि इसमें एक कुटुर कुटुर फैक्टर जो होता है वो बहुत ही अच्छा लगता है। और साथ से इसके ऊपर जो आप डालते हैं हल्के से लाइट येलो रंग पे आपकी जो गार्निशिंग है वो बहुत ही अच्छा कलर कंट्रास्ट देती है। इस पे अब मैं अपने गाजर लगा दूँगा। अब आपको लग रहा होगा गाजर क्यों लगाई भाई तुमने? अरे भाई, हम हमेशा फाइव स्टार होटल से ही क्यों लेके आए अपने घर पे डिशेस? क्यों ना हम घर पे एक्सपेरिमेंट करके ऐसी डिशेस बना दें जो कि फाइव स्टार में जाएँ। तो यहाँ पर मैंने अब अपने गाजर लगा दिए हैं। ये मैंने पतली पतली स्ट्रिप्स अपनी खीरे की काटी थी, उसको मैंने गोल करके लगा दिया। अब एक वैसी ही स्ट्रिप मैंने और ली है। अब मैं उसको ड्रूपिंग मतलब कि नीचे गिरती हुई टाइप लगाऊँगा, कप से बाहर, बहुत ही सुंदर लगता है। इसको सपोर्ट देने के लिए गाजर, सिमेट्री मेंटेन करने के लिए एक और गाजर, एक खीरा जो बड़े वाला था उसको मैंने आधे में काटा, बीच में से काटा, फिर उसके बाद उसके जो बीज थे उनको निकाल दिया एक ट्यूब टाइप बनाने के लिए, आप देख ही सकते हैं। इसको भी सपोर्ट करने के लिए गाजर लगा दीजिए और यही जो ट्यूब है इसके ही पतले पतले काट के आप इसके साइड में लगा दें। अब ये जो खीरा था मैंने इसके बीज क्यों निकाले, ये मैंने इसलिए किया है क्योंकि एक स्पेस आपकी बन जाएगी और उसमें आप डाल सकते हैं अपनी बटर स्कॉच ICE CREEM और इसका जो टेस्ट होता है मैं आपको क्या बताऊं। इसके साथ मैं डाल दूंगा इसमें टमाटर। टमाटर से बहुत ही सुंदर लाल रंग आ जाता है आपकी ICE CREEM में, बहुत ही सुंदर कलर कंट्रास्ट आता है, हल्के येलो रंग का, फिर खीरे का रंग, गाजर का रंग, टमाटर का रंग। अब यहाँ पर मैंने जो अपना टमाटर था उसको एक फ्लावर शेप में काटा था, तो उससे काफ़ी सुंदर लुक आ गया है मेरी ICE CREEM का। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए चलते हैं अपनी चौथी ICE CREEM की तरफ। ये भी एक धमाकेदार ICE CREEM होने वाली है। तो मैंने ले लिया है अपना गोल मटोल वाला प्यारा सा ग्लास। इसका रंग मैंने ऑरेंज लिया था और बहुत ही क्यूट लगता है मुझे, मैं सही बताऊं तो। इसमें मैं डाल देता हूँ अपनी बटर स्कॉच ICE CREEM. दो स्कूप मैं यहाँ पर डाल रहा हूँ। भले ही छोटा है एक ग्लास, पर दो स्कूप ICE CREEM अपने अंदर रख सकता है। देख लीजिए साइज़ कितना ज़्यादा इसका गोल मटोल होगा। इसके ऊपर मैं डाल दूंगा अपने काजू, बीच में से काट के मैंने डाले हैं। चांद शेप आ जाता है आपके काजू का, बहुत ही अच्छा होता है वो शेप। और मेहमानों के सामने वो रखने में तो मेहमान पहले ही समझ जाता है कि किसी प्रोफेशनल ने ही बनाया होगा। अब इसके साथ मैं डाल दूंगा इसमें बादाम। अब ड्राई फ्रूट्स तो आपकी मर्ज़ी है, आप इसमें डालिए सीड्स, वॉलनट्स, चिरौंजी, किशमिश या फिर मूंगफली। अब यहाँ पर आप इसमें लगा दीजिए एक चम्मच पिस्ता भी मैंने इसमें डाला है, आपने देखा ही होगा। चम्मच लगाने के बाद इसका क्या लुक आ गया है देखिए भाई, वाह।
तो अब बारी आ जाती है हमारे पांचवें आइसक्रीम की। इसमें आप थोड़ा कलरफुल सा ही बोल रखिएगा, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है आपकी आइसक्रीम के साथ। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर इसमें डाल दिया अपना वनीला का स्कूप। इसमें हम दो वनीला का स्कूप डाल रहे हैं। इसके बाद मैं इसमें डाल दूंगा चॉकलेट सिरप। चॉकलेट सिरप जो है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। आप अगर चॉकलेट आइसक्रीम यूज़ करेंगे इसकी जगह तो थोड़ा सा अलग से आप कोई वाइट कलर का डालिएगा, जैसे वेनिला का ही आपको वेनिला सिरप भी मिलते हैं, आपने वो डाल दिया, बहुत ही सुंदर लगेगा। बस कलर कंट्रास्ट होना चाहिए। फिर मैं डाल दूंगा एक छोटी सी लाइन रूह अफ़ज़ा की, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है ये, एकदम कलर कंट्रास्ट कर देता है। इस पे मैं डाल दूंगा अब अपना शहद। भाई शहद तो ऐसी चीज़ है कि मैं क्या बताऊं। ये देखिए भाई, इसको डालते टाइम आप अपने हाथों को रोकिएगा मत, क्योंकि ये एकदम हेल्दी होता है। इसमें ज़्यादा मिठास तो होती है पर हेल्दी होता है, ये शक्कर की तरह अनहेल्दी नहीं होता है। भाई वाह, क्या आइसक्रीम आपकी तैयार हो गई है, बिल्कुल मस्त। तो चलिए अब हम अपनी सिक्स्थ आइसक्रीम पे चलते हैं। बहुत ही मस्त आइसक्रीम होने वाली है। तो सबसे पहले मैं डाल दूंगा अपना आइसक्रीम। यहाँ पर मैंने वनीला यूज़ की है। आप ये इस वाली आइसक्रीम में मैं आपको स्पेशली बताना चाहूँगा कि आप थोड़ी मेल्टेड आइसक्रीम ही लीजिएगा, एकदम प्रॉपर जमी हुई मत लीजिएगा, क्योंकि इसमें इसका एक बहुत इंपॉर्टेंट काम है। जी हाँ, वेफर्स। वेफर्स लगाए आपके ये जो गीली आइसक्रीम है इसके साथ वेफर्स बहुत ही अच्छा कॉम्प्लीमेंट करते हैं। यहाँ पर मैंने स्ट्रॉबेरी फ्लेवर ले लिया है, चॉकलेट फ्लेवर ले लिया है और साथ में ऑरेंज फ्लेवर ले लिया है। वेफर्स आप तीन अलग-अलग टाइप्स के रखेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगा, वेनिला के साथ तो बहुत ही मस्त। तो अब आप इसे ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, पर इसको और ज़्यादा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए मैं यहाँ पर डाल दूंगा इस पर अपनी चेरीज़, या फिर आप इसे टूटी फ्रूटी भी कहते हैं। इसकी वीडियो मेरे चैनल पे है, मैंने अभी कुछ ही दिनों पहले पोस्ट की है, जाके ज़रूर देखिएगा। अब ये देखिए ऑरेंज, ग्रीन, आपको जो कलर की पसंद है आप वो डालिए, बहुत ही प्रेजेंटेबल हो गया, एकदम मस्त। तो अब आपने देखा कि आपकी एक छोटी सी क्रिएटिविटी से बन गया आपका वही ऑर्डिनरी सा ओकेजन एक खास ओकेजन। तो इसमें आप अपने मनपसंद कुछ भी डालिए, आपकी मर्जी है, आप इसे खुद से बनाइए। तो ये रही आपकी छः दिन के लिए छः आइसक्रीम। और संडे को थोड़ा आइसक्रीम को पिघलाकर एक फ्रेश ब्रेड पे डाल दीजिएगा और उसे जमा दीजिएगा, बन गया आपका कसाटा। एंजॉय कीजिए।